आ रहा है नहीं तो ऐसे ही टहलते रहेंगे अभी भी देखी रहे हैं कोरोना में सब कुछ बंद हो गया पिता जी को परिशान होते हुए देख रहे हैं बिजनिस बंद हो गया दुकान तक बंद हो गई कम से कम तुमारी सरकारी नौकरी रहेगी और ऐसे कोई कोरोना टोरोना आजाएगा तो घर का जीवन यापन तो चलता रहेगा तो पढ़ लीजिए क्यों इस कीमती समय को खराब कर रहे हैं अपने जीवन के बताइए कि आपको नहीं लगता कि अब तक आपकी नौकरी लग जानी चाहिए और अब अगर नहीं लगी है तो अगले साल तक लग जानी कि आप नहीं देखते जिन बच्चों का सेलेक्शन हो गया है उनकी चहरे पर कैसी खुशी रहती है कितना अटिट्यूड आ जाता है अलग से आप नहीं चाहते हो एटिट्यूड लाना जब समाज आपको सम्मान की दरश्टी से देखे